चल्चत्र अभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं सब्सक्राइब को भाव दो जो हमारे मजदूर भाई मजदूरी मांगते हैं नरेगा योजना ठप पड़ी है सरकार उसका बजट में कटोती करती है उसी योजना को बढ़ाया जाए कि खतौली की कि बाद और जनता को मैं सलाम करता हूं आपने वो करके दिखाया जो बहुत लोग के नजर में असंभव था आपने साबित किया कि ये देश आज भी महात्मा गांदी जी का है बावा साहिब का है सरदार पटेल जी को मानने वाले चोधी चरन सिंग जी को मानने वालों का ही है आपने ये साबित किया कि रिक्षा चलाने वाले लोग बैसा बुग्गी चलाने वाले लोग ट्रेक्टर खुर्पे हल और नल चलाने वाले लोगों का ये ही देश है ये देश हमारा है आप इद्देश के मालिक हो और जब आप तैय कर दोगे तो आपके फैसले के आगे कोई ताकत नहीं बसती इन्होंने आज के भाईचारा जिन्दाबाद कारिकरम को लेकर भी इनकों को दिक्कत थी सुनने में तो आया रोकने के भी कोशिश की सरकार के इनों अभी तक आपको समझी नहीं पाए आप हमें छेड़ों मत हो सकता खुदी रुख जाए और टोकोगे रोकोगे तो किसी के रुखने से ना रुखे जैसे मदन ने का बात अंगारे की कौन ख्याल लखेगा बात तो च में इंगारी जिन्दा है कि मैं कल रात को दुश्यन जी के कविता पढ़ रहा था मुझे लगा हमारे आपके इस अनुभव पे बिल्कुल सटीक बैठती सुना दूँ पिर धीरे देरे यहां का मौसम बदलने लगा है वातावरन सो रहा था अब आख मलने लगा है हमको पता भे नहीं था वो आग ठंडी पड़ी थी जिस आग पर आज पानी से ऐसा उबलने लगा है जो आदमी मर चुके थे मौजूद है इस सभा में हर एक सच कलपना से आगे निकलने लगा है ये घोशना हो चुकी है मेरा लगेगा यहां पर हर आदमी घर पहुचकर कप अपड़े बदलने लगा है बाते बहुत हो रही है मारे तुमारे विशे में जो रास्तों में खड़ा था पर्वत पिघलने लगा है ये जीत आपकी है आपके उस मनबल को सलाम करता हूँ मेरे लिए बहुत मीठे अनभव रहे देखतिकर तोर से ये चुनाव मैं हमेशा याद रखूँगा हमारे दल के कारेकरता हमारे गड़बंदन के कारेकरता जिनोंने बहुत मेहनत की वे भी हमेशा याद रखें तीन ग लिए हर घर तक परची बाटने गया हर मद्दाता से उनके परिवार से बाचीत करने का मौका मिला और मुझे एहसास हुआ इस बात का कितना बड़ा प्यार आज भी लोगों के मन में दिल में है और मैंने ये फोसला ले लिया है कि अब ये कारवार रुकेगा नहीं हमने जो सीख ली है जो प्रेड़ना ली है आप से उसे पूरे प्रदेश में उस अमला जामा को पना कर हमें लोगों के बीच जाना है और मैं घोशना करना चाहता हूं उस मन से नए साल के बाद समरस्ता अभियान के नाम से राश्ट्र लोगदल का एक कारिकरम हम सुरुआत करेंगे और मेरा लक्स है कि इस एक साल में 2023 के वर्स में पंद्रा सो छोटे मोटे बड़े गाउं में खुद जाओंगा डो टो डो जाना पड़े जाओंगा हर तीसरे दिन में कारिकरम होंगे और हर दिन दस से पंद्रा गाउं में बैठक होंगी जहां आपको भी अपनी बात रखेने का अफसर मिलेगा इतने ایसे गाउं हैं जहां कभी चौधी अजीशी सिंग जी नी जा पाए हूंसे पहले चौधी चरण सिंग जी के पाव गाउं में नहीं लगे उंगे लेकिन आज भी घरों के अंदर आपने चौधी चरन सिंग जी को सजा के रखा है दिलों में सजा के रखा है कितना बड़ा आशिवाद, कितनी बड़ी पूंजी है हमें अपने बैचारिक दिश्टिकोन को भी मजबूत करने की जरूरत कि हम लोग क्यों लड़ रहे हैं हम ये पार्टी क्यों चला रहे हैं गटबंदन की बात क्यों कर रहे हैं इसलिए नहीं कि इस सिर्फ सत्ता का रास्ता है लेकिन हमें व्यवस्ताएं भी बदलनी जो चौदी चरन सिंग जी के सपनों का भारत था जो उन्होंने कलपना देखी थी जो सपने देखे थी आज वाकई हम लोग बहुत कमजोर हैं उस रास्ते से तो बहुत दूर चले गई हैं इस देश में किसानों की हाला किसानों की दुर्दुशा किसी सी छुपी नहीं है उत्तव प्रदेश में इन्होंने 2019 के बाद आखड़ प्रदेश के आखरी रिपोर्ट थी उसके अनिसार उत्तव प्रदेश के औसतन किसान परिवार की सालाना इंकम आए 8,061 रुपे 8,061 रुपे मासिक आये है माफ कीजिएगा साधारन सामान्य किसान परिवार की एक आदमी के नहीं पूरे परिवार की अब 8,000 रुपे में कैसे वो गुजारा कर रहा है कैसे खर्चे कैसे मीट कर पा रहा है और ये तो आपकी रोज की जिन्दगी है 5,000, 6,000, 7,000 रुपे के लिए ये सरकार सरकार के दलाल आपके दरवाजे पर वसूलने को तो आ जाते हैं लेकिन जो आपका ड्यू है जो आपका भुकतान समय पर होना चाहिए अभी तक भी सरकार गंडे का भाव खोलने को तयाब नहीं लेकिन आपने इनके सरकारी पजामे का नाड़ा खोल दिया अब वो बात अलग है के बाबाजी तो पजामा पहनते ही नहीं आपने पोल खोल दिये सब लोग समझ चुके है दूर तक समझ चुके है किसान समझ चुका है पांच साल में 35 रुपे बढ़ाने वाली सरकार कताई भी गंडे का अच्छा भाव किसानों को आप 25 माल लो अच्छा भाव बढ़ा के देना नहीं चाती है इनकी मंसा साफ हो गई तो आप गाट बांद लो खतौली में तो ऐसा मौका आपको मिला है जो दूसरे छेतर में जन्ता को नहीं मिला बच्छडों के जुंड हो गए अब इतना असान काम ने रहा इनके जुंड यहां भी आये थे आपने यहां से तो खदेड दिये अब यह आप देखिए के चायना के साथ चायना का गुस्पेट बढ़ रहा है सरकार कोई जवाब देने को तैयार नहीं सो उबार का दिन सदन चालू था कोई खलल नहीं थी सामान चर्चा दोनों सदन में हो रही थी मैं भी रास्वा में बैटा था हम लोगों को जानकारी नहीं थी लेकिन मीडियो वालों लोगों बताया कि इस तरह से हमले हो रहे हैं मुकाबला हमारे सैनिक कर रहे हैं सरकार की जिम्मिदारी बनती थी कि जब सदन का सत्र चालू था तो देश की उस पंचायत में उस पवित्र जगा पे उस सदन में उनको जवाब देना चाहिए ता पहले जानकारी सदन को मिलनी चाहिए राजना सिंग जी जवाब देते हैं कि सदन की छुटी थी इसलिए जो घटना फ्राइडे की थी हम ठूजडे को बता रहे हैं अंगलवार को बता रहे हैं कि यह कोई बाहना नहीं है हम देश की सुरक्षा के साथ कोई समझाता नहीं कर सकते हमारे बच्चे वहां तेनात हैं मैं मांग इस मन से अपनी कहत करता हूं बार बार हम कह रहे हैं फिर दोराता हूं कि अगर हमें अपने देश के दुस्मनों से मुकाबला करना है जो हमारे परोसी राज से रिष्टे अच्छे नहीं है आज और बिगड़ेंगे आगे और तो चुनोती है अगर मुकाबला करना है तो देश के सैने को आप ताकत दीजीए आज देश के सैने के लिए जो एक विश्वास और एक आस्था थी लोगों के मन में जो हमारे गाउं के बच्चे चाहते थे कि हमें वो नौकरी मिल जा वो वर्दी मिल जाए उस वर्दी को पहन कर हम अपने खोन को बाने का काम करेंगे कुर्बानी देने के तैयार हैं सहानत देने के तैयार हैं उस भावना को उनोंने ठेस पहुचाई है मैं मांग करता हूँ जो लोग आज ये कहते हैं कि चीन पे सवाल मत पूछो मैं उनको जवाद देना चाहता हूँ कि हम सैनिकों के हितों की बात कर रहे हैं अगनीवीर योजना को रद कर दीजी ये योजना हमें पसंद नहीं है देश के नौजवानों को ये गले से उतर नहीं रही योजना किसी ने मांगी नहीं कोई समझ नहीं पा रहा हम चाहते हैं पक्कीस थाई नोकरी आर्मी में मिले हम चाहते हैं हर सैनिक को उसके परिवार को उचिस सम्मान मिले उनको पेंशन मिले जो सरकार यह कहती है कि सैनिक को पेंशन देने के लिए हमारे पास पैसे नहीं है वो देश के नए पारलिमेंट पे पैसा क्यूं खर्च करती है पास साल में साड़े तीन हजार करोड रुपे अपने प्रचार में एडवर्टिजमेंट में खर्च क्यूं करती है मोदी जी के लिए दो दो नएने हवाई जाज क्यूं खरिती है ये मैं सवाल उनसे पूछना चाहता हूँ और एक मशूर कभी ने कहा था ना कि तू इदर उदर की ना बात कर मुझे बता ये कारवा क्यूं लुटा मुझे रह जनों से गिला नहीं तेरी रह बरी से सवाल है तो मोदी जी अब ये कपड़ों की बात कर रहे हैं कि फलाने अभी नेता ने किसे रंग के कपड़े पहने लाना पह ये दर्वाजे पर चटकनी लगा के अकेले जब कमरे में होते हैं कैसी तस्वीर देखते हैं पता लग गया देश को तो इदर उदर की बात ना करो समय पे नोगरी दो नोजवानों को समय पे किसानों को भाव दो जो हमारे मजदूर भाई मजदूरी मांगते हैं नरेगा योजना ठप पड़ी है सरकार उसका बजट में कटोती करती है उस योजना को बढ़ाया जाए सहरी छेत्र में जो लोग मजदूरी मांगते हैं उनके लिए योजना बनाई जाए हमारे गाओं में पेंशन बंद हो गई हमारे सिक्षन संस्थान से जुड़े बच्चे बता देंगे स्कॉलर सी बंद पड़ी है अभी मौलाना आजाद फैलेशिप के नाम पे विज्ञान के छेतर में जो हमारे माइनॉर्टी के बच्चे पड़ रहे थे उस योजना को सरकार ने बंद कर दिया कैची चला दी तमाम ऐसे बाते हैं ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर हम अब से लेकर दोजार चौबीस तक जनता के बीच रहेंगे मैं धन्यवाद देता हूं कि आपने जिस तरह से जो प्यार दिया और चुनाब बाद भी पूरा दबाव सहन किया खानप सब्सक्राइब के साथ अन्या होने वाला नहीं है तेज तारीक चौदी चरंण सिंग्जी की जहनती है मैं आप सब को नोता देता हूं जो आ सके किसान गार्ट पे भरतपुर पर अपने गाहों में उसको मनाने का काम करें धन्यवाद जैन्जै भारत